नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और Taza Ho Le With Riya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसा गुजरा आपका रविवार का दिन, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमारा तो यहीं गुजरा है, यानी कि ऑफिस में। आज हम बात करेंगे irfan alam के बारे में। आपको सबसे पहले यह बताऊं, वो बेगूसराय बिहार के रहने वाले हैं। अब ये मत सोचिएगा कि सिर्फ बिहार के लोगों की कहानियां मैं सुना रही हूं। आने वाले दिनों में मैं वैसे लोगों की कहानियां भी आपको सुनाऊंगी जो पूरे देश में काफ़ी नाम कमा चुके हैं और अलग-अलग स्टेट से हैं। उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया है अपने ज़िंदगी में और अपना नाम कमाया है। तो फिलहाल बिहार की बातें मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि बिहार की जो धारणा है वो बदलनी है मुझे, और इसीलिए मैं ये शो लेकर आई हूँ जहाँ पर बिहार के कई ऐसे लोगों के बारे में मैं आपको बताती हूँ जिनके बारे में कोई नहीं जानता और वो वाकई में उन्होंने अब बिहार का नाम रोशन किया है। आज irfan alam के बारे में बात करते हैं जो कि बेगूसराय बिहार के रहने वाले हैं। एक सोशल एंटरप्रेन्योर के साथ साथ इनोवेशन एंथुजियास्ट हैं। तेरह साल की उम्र में उन्होंने एंटरप्रेन्योरशिप की दुनिया में कदम रखा था और स्टॉक मार्केट एनालिसिस करना शुरू किया, साथ ही साथ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का फिल्म भी बनाया। ZEE TV के चर्चित शो बाजार बाजीगर के विजेता रहे और यहीं से उनकी कंपनी को पहचान मिली। यह शो यह एम करता था कि किसके दिमाग में कितनी क्रिएटिविटी है बिजनेस को लेकर, कौन बेहतरीन आग, बनकर आगे आ सकता है एज एन एंटरप्रेन्योर। और बस यहीं irfan alam ने बाजी मारी और हमारे बिहार का नाम रोशन किया। पहला शो इन्होंने जीता और यहीं से सम्मान ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ी। सम्मान ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको बताऊं तो एक नॉन प्रॉफिट इंडियन ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिक्शा पुलिंग सेक्टर को ऑर्गेनाइज करती है। Irfan Alam founder and chairman of Samman organisation, इनकी जर्नी को न्यूयॉर्क के एक बुक में भी जगह मिली है। इसके अलावा केरला गवर्नमेंट ने ट्वेल्थ के इंग्लिश बुक में एक चैप्टर ही पब्लिश कर दिया है इनकी जर्नी के नाम। बहुत ही अच्छी बात है ना। आ, कितना अच्छा फील होता है अगर हमारा भी ऐसा कुछ हो जाए तो। पता नहीं कब होगा, बट कोशिश जारी है ना मेरे दोस्त। आगे इनके बारे में बताऊं तो इनके फाइनेंशियल इंक्लूजन मॉडल जो कि रिक्शा पुलिंग और कार्ट पुलिंग को लेकर है, उसको Bihar government, Uttar Pradesh government, Jharkhand government, Madhya Pradesh government ने अडॉप्ट किया और इन्हीं के इंक्लूजन मॉडल पर यहाँ रिक्शा पुलिंग, कार्ट पुलिंग के सेक्टर्स को ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसके अलावा इनकी एम्बुलेंस भी चलती है जो कि प्राइमरी और इमरजेंसी सेवा देती है कि company primary and emergency service provider है। साथ ही साथ यह भी बताऊं कि इरफान हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएटेड हैं, तो ऐसे नहीं मिलता ये मुकाम।
पढ़ाई करनी पड़ती है, संघर्ष करना पड़ता है और एक ऐसे जगह से बेगूसराय बिहार, जो कि फ़िलहाल अभी भी उस ओहदे पर नहीं पहुंच चुका है, पहुंचा है। जैसे पटना बहुत पॉपुलर है, वैसे बेगूसराय पॉपुलर नहीं है। बिहार के कोई भी ज़िला उतना पॉपुलर नहीं है जितना पटना है। तो यह बहुत ही अहम बात है कि बहुत ही छोटे डिस्ट्रिक्ट से ये आगे बढ़े। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाई की। कुछ तो दम है बॉस, कुछ क्या जो दम है वो तो सामने दिख ही रहा है। Samman organisation one of the biggest organisation of India के नाम में आता है। साथ ही साथ ये भी बताएं कि इन्होंने he is also chairing C I I Bihar sub committee on startups and innovation. तो ये इनकी कुछ कुछ उपलब्धियां, कुछ कुछ कहानी मैंने आपको बताई है। इनके बारे में बहुत सारी कहानी है, बहुत ज़्यादा लंबा चली जाएगी अगर मैं इनके बारे में और भी डिटेल्स बनाना शुरू करूं। तो अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप सर्च कर सकते हैं इनके बारे में, इतना तो आप कर ही सकते हैं हमारे बिहारी बाबू के लिए। तो बिहारी बाबू, असली बिहारी बाबू तो ये लोग हैं, हम लोग तो अभी आधे पहुंचे हैं। असल बिहारी क्या होता है वो तो इन्होंने दिखाया है और जितने लोगों की कहानियाँ मैंने आपको सुनाई है उन लोगों ने दिखाया है। बाकी अभी पिक्चर बाकी है, हम भी आगे बढ़ेंगे, आप भी आगे बढ़िए। इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ख़ासतौर से मैं उन लोगों से बात कर रही हूँ जो स्टार्टअप्स करने में और एंटरप्रेन्योरशिप की दुनिया में कदम रखना चाहते हैं। उनके लिए ये सारे स्टोरीज़ काफ़ी मायने रखती है, क्योंकि आप उनसे इंस्पायर हो सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। आज के Taza Ho Le With Riya में इतना ही। उम्मीद है आप ताज़ा हुए होंगे, रिफ़्रेश हुए होंगे। बाकी बिहार की ठंड का मज़ा लीजिए। कल मिलती हूँ आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद।